हेलो फ्रेंड, स्वागत है मेरे चैनल में। आज आपके लिए एक और फ़नी सा गेम लेके आई हूँ और इस गेम को खेलने के लिए हमें मसूर की दाल और मूंग की दाल की ज़रूरत पड़ेगी। खड़ी मूंग, खड़ी मसूर, इन दोनों के साथ हमें गेम खेलना है। और ये मैंने चार स्लिप बनाई है। ये स्लिप कैसी है, ये आप गेम के लास्ट तक बने रहिए तो आपको समझ में आ जाएगा बिल्कुल भी। और गेम वन मिनट का टाइम देंगे। अगर आपने, आपको मेरा गेम पसंद आता है तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए गेम करते हैं स्टार्ट। वन मिनट का टाइम देते हैं। और गेम कैसे खेलना है, ये खड़ी मूंग और खड़ी मसूर, इन दोनों को हमको आपस में मिक्स कर देना है, जैसा कि मैंने पहले से मिक्स करके रख दिया है। ये देखिए, ये रख दिया है। इसी तरह आपको भी मिक्स करके रखना है। और गेम कैसे खेलना है, चलिए मैं खेल के दिखाती हूँ। इन दोनों बाउल को खाली कर देना है। तो ये मैंने खाई खाली कर दिया है, मैंने इसमें और नहीं मिलाया है, बाद में दोनों मिक्स हो जाएंगी तो निकालने में बहुत दिक्कत आएगी बाद में, तो इसलिए मैंने ये पहले से मिला के रखा है। तो चलिए गेम करते हैं स्टार्ट। तो हमको सबसे पहले इसमें से मूंग निकालना है और वन बाई वन करके निकालना है। तो चलिए निकालते हैं। ये निकाला मैंने मूंग और ये है मसूर, मूंग मसूर की दाल। ये सेंटेंस बनाना आपको लास्ट में। फिर निकाला मैंने मूंग मसूर, ये मूंग मसूर की दाल। फिर मूंग और ये मसूर, मूंग मसूर की दाल। मूंग में मसूर नहीं जानी चाहिए, मसूर वाले बाउल में मूंग नहीं जानी चाहिए। ये मूंग, ये वन बाई डबल भी नहीं जाने चाहिए, नहीं तो सब आउट हो जाएंगे। फिर ये सिंगल, देखिए ये सिंगल मसूर, मूंग मसूर की दाल। ये सेंटेंस बोलना भी ज़रूरी है। मूंग मसूर, ये मूंग मसूर की दाल। मूंग मसूर, ये मूंग मसूर की दाल। मूंग मसूर, ये मूंग मसूर की दाल। टाइम ओवर। अब मेरा टाइम हो जाता ओवर। तो अब हमको क्या करना है, हमको अब ये, ये हमने चार स्लिप बनाई है, वन टू थ्री फोर। अब इन चारों में से हमको कि उस मेंबर को बोलेंगे एक स्लिप आप उठा लो। सपोज़ मैंने ये वाली स्लिप उठा ली, तो अब इसको मैं खोल के देखती हूँ इसमें क्या लिखा है। हाँ <laughs> इसमें लिखा कुछ भी नहीं। इसका मतलब मैंने जो ये मैं इतनी मेहनत से गेम खेला है, मेरा काउंटिंग होगी ज़ीरो। अब मान लीजिए कोई दूसरा मेंबर आता है, वो खेलता है और वो ये स्लिप उठाता है, तो इसमें लिखी मसूर, तो उसकी काउंटिंग में ये मसूर की काउंटिंग हो जाएगी। दूस अगर कोई मेंबर ये स्लिप उठाता है मूंग, तो उसकी सिर्फ मूंग की काउंटिंग होगी। और ये चलिए देखते हैं चौथे नंबर में क्या लिखा है स्लिप में, मूंग मसूर की दाल। अगर जिसने ये स्लिप उठाई है मूंग मसूर की दाल, तो उसकी दोनों की काउंटिंग होगी और उसकी विनर होने के चांस सबसे ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो इसी प्रकार हर मेंबर खेलेगा और मिक्स करके ये चारों स्लिप रख देंगे और एक स्लिप वो उठाएगा, स्लिप में जो भी आएगा वो उसकी काउंटिंग कहलाएगी। और गेम अच्छा लगा हो तो फ्रेंड लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.